अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम ख्वाजा अहमद यार है और मैं Maxxam-V International की जानिब से आपके लिए एक और न्यू ज़बरदस्त प्रोडक्ट का रिव्यू लेके आया हूँ जो M-MARK POS 8000i है। पोज बेसिकली यूज़ होता है आपकी कैश टिल पे, जहाँ पे फॉर एग्जांपल आप इसको यूज़ कर सकते हैं हॉस्पिटल वगैरह में यूज़ कर सकते हैं, काउंटर्स पे यूज़ कर सकते हैं, इसको आप रेस्टोरेंट्स में यूज़ कर सकते हैं, इसको आप शॉपिंग मॉल्स में यूज़ कर सकते हैं और भी बहुत सी जगह पे ये काम आएगा। क्योंकि जिस तरह फॉर एग्जांपल आपने वहाँ पे लगाया होता है, कंप्यूटर लगाते हैं, अगर फॉर एग्जांपल उसका CPU की अलग जगह आपको फिक्स करनी पड़ती है, LCD की अलग करनी पड़ती है और इसी तरह वो माउस कीबोर्ड आपको अटैच करना पड़ता है। ये सबसे इसमें वो तमाम चीज़ें आपको यानी कि मिल जाती हैं। इसमें आपको 15 इंच की कैपेसिटिव टच स्क्रीन मिल जाती है। फिर इसमें आपको कोर i7 8 generation का प्रोसेसर मिल जाता है। इसमें आपको 16 GB DDR4 की रैम मिल जाती है और इसमें M.2 आपको 512 GB की जो है मेमोरी मिल जाती है। पावर जो है ये 60 वाट्स लेता है। इसका आपको ये बेनिफिट होगा कि आप इसको UPS पे भी इजीली चला सकते हैं और क्योंकि ये कम पावर लेता है तो ये UPS वगैरह पे कोई मसला नहीं करेगा। लेकिन हम रिकमेंड यही करेंगे कि आप साइन वेव UPS पे इसको यूज़ करें ताकि इसके अंदर कोई इशू ना आए। कुछ बेसिक फ़ायदे बता दिए हैं कि जैसे कि जगह का इशू जो है आपका काउंटर पे वो भी रिजॉल्व हो जाता है, पावर सेविंग वाला इशू भी जो है वो भी आपका रिजॉल्व हो जाता है। उसके अलावा जो लुक है इसकी वह बहुत ज़बरदस्त है, यानी कि आप इसको फ्रंट से या साइड से देखेंगे तो ये स्लिम भी काफ़ी है और इसके आप साथ आपके पास ऑप्शन आ जाती है। आपके पास दो ऑप्शन आती हैं, या तो आप इसके साथ VFD display लगा लें जिसमें यानी कि सिर्फ आपकी अमाउंट शो होगी, जो भी आपने कस्टमर डिस्प्ले होता है वो VFD होता है, या इसके ऊपर आपको 9.5 इंच की LCD आप सेकंड डिस्प्ले एज आप वो भी अटैच करवा सकते हैं। तो अगर इसकी बॉडी की बात की जाए तो ये प्लास्टिक की बॉडी है, ग्लोसी ब्लैक है और जो इसका स्टैंड है इसके अंदर एल्यूमिनियम की इसकी केस है, सारा फिटिंग है, यानी कि सॉलिड है, मजबूत है, ये ड्यूरेबल है। और उसके अलावा जो पोर्ट्स हैं अगर आप देखें, पोर्ट्स में आपको यहाँ पे इसमें इसमें आपको तकरीबन सारी पोर्ट्स जो हैं अभी मिल जाती हैं। दो इसमें आपको सीरियल पोर्ट्स मिल जाएंगी। यहाँ पे 12 वोल्ट्स पावर आउट मिल जाएगा आपको, जो VFD या आपकी सेकंड डिस्प्ले के लिए पावर के लिए यूज़ होगा। HDMI port मिल जाती है, VGA port मिल जाती है, 4 आपको USB 3.0 ports मिल जाती हैं, LAN port मिल जाती है, स्पीकर और माइक की पोर्ट मिल जाती है आपको। यहाँ पे पावर का ये पोर्ट मिल जाती है जहाँ पे इसका अडॉप्टर लगेगा। 2.0 की 2 USB ports मिल जाती हैं, यानी काफ़ी चीज़ें आप अटैच कर सकते हैं इसके साथ। अगर इसकी हम स्पेसिफिकेशन के बारे में बताएं तो जिसमें आपको यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं तो कैपेसिटिव टच मिल जाता है जो कि बहुत स्मूथ है। उसके अलावा आपको यहाँ पे Core i7 8 generation का प्रोसेसर मिल जाता है, 16 GB DDR4 की रैम मिल जाएगी, 512 M.2 की मेमोरी मिल जाएगी। और जैसे कि आप देख सकते हैं कि काफ़ी स्मूथ इसका टच है। हम इजीली कहीं भी आप इसको मल्टीपल फिंगर्स भी यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो और हमारी प्रोडक्ट पसंद आई होगी और मज़ीद ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस और प्रोडक्ट्स के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन पे क्लिक करें। अल्लाह हाफिज़।